दोस्तों, आज का बहाली का अपडेट जो निकाला गया यूपी एसआरटीसी के तरफ से निकल कर आया, मतलब Uttar Pradesh state road transport corporation of India की तरफ से बहाली का अपडेट निकाला गया है। इसमें आपको पोस्ट का नाम मैं बता दूं, संविदा बस कंडक्टर। तो कंडक्टर का यहाँ पर बहाली का अपडेट निकाला गया है। तो आज के इस वीडियो में इसी का अपडेट आपको हम देंगे। तो क्या कुछ खबर निकला, चलिए पूरा डिटेल में जान लेते हैं। तो बिना टाइम गवाए वीडियो को शुरू करते हैं। तो फाइनली आप देख सकते हैं इसका एडवर्टाइजमेंट यहाँ पर जो निकल कर आया है, Uttar Pradesh state road transport corporation of India की तरफ से एडवर्टाइजमेंट निकाला गया है। और इसमें पोस्ट का नाम जैसा कि मैं आपको बता दिया हूँ, संविदा बस कंडक्टर का बहाली का अपडेट निकाला गया है। देखिए यहाँ पर जो बहाली होना है वाराणसी का यहाँ पर अपडेट निकाला गया है। और इसमें जो आपका स्टार्टिंग एप्लीकेशन का डेट बताया गया है 9 अक्टूबर 2018 और आखिरी डेट यहाँ पर 30 अक्टूबर 2018 बताया जा रहा है। उसके बाद नोएडा का अपडेट निकाला गया, इसमें स्टार्टिंग डेट 20 अक्टूबर बताया जा रहा है, लास्ट डेट यहाँ पर 30 अक्टूबर बताया जा रहा है। उसके बाद हरदोई का यहाँ पर अपडेट निकाला गया, इसमें आपका स्टार्टिंग डेट 12 अक्टूबर बताया जा रहा है और लास्ट डेट यहाँ पर 30 अक्टूबर 2018 बताया जा रहा है। उसके बाद देखिए मुरादाबाद का अपडेट निकाला गया, इसमें स्टार्टिंग डेट 13 अक्टूबर और आखिरी डेट 30 अक्टूबर बताया जा रहा है। उसके बाद देखिए यहाँ पर बरेली का, फरीदाबाद का यहाँ पर अपडेट निकाला गया, स्टार्टिंग डेट 15 अक्टूबर, लास्ट डेट यहाँ पर 30 अक्टूबर 2018। उसके बाद यहाँ पर अलीगढ़ का अपडेट निकाला गया, जिसमें स्टार्टिंग डेट यहाँ पर जो निकल कर आता है आप देख सकते हैं स्टार्टिंग डेट 16 अक्टूबर, लास्ट यहाँ पर आपका 30 अक्टूबर बताया जा रहा है। उसके बाद झांसी का अपडेट है, यहाँ पर देख सकते हैं 17 अक्टूबर से स्टार्टिंग है और 30 अक्टूबर 2018 इसका आखिरी डेट यहाँ पर बताया जा रहा है। तो भैया यहाँ पर देखिए डिस्ट्रिक्ट वाइज डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर एप्लीकेशन स्टार्टिंग और एंडिंग डेट बताया जा रहा है। तो बहुत सारा यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट का बहाली का अपडेट निकाला गया है। तो चलिए हम पूरा डिटेल में देख लेते हैं। जैसा कि इसमें फ़ीस की बात कर ले, फ़ीस जो यहाँ पर लगने वाला है आपको एप्लीकेशन फ़ीस जनरल ओबीसी को दो सौ रुपया, एस टी एस सी को सौ रुपया। आपको net banking, debit card, credit card से इसका ऑनलाइन भुगतान कर सकते हैं। और देखिए इसमें जॉब लोकेशन जो यहाँ पर बताया गया है, जॉब लोकेशन आपका उत्तर प्रदेश होगा। और एज लिमिट की हम बात कर ले तो एज लिमिट यहाँ पर आपको जो मांगा जा रहा है, देखिए 1 जुलाई 2018 के हिसाब से मिनिमम 18 साल और मैक्सिमम 40 साल आपको बताया जा रहा है, जिसमें एस टी एस सी अगर आप होंगे तो 45 साल तक के लोग फॉर्म को अप्लाई कर सकेंगे। और नंबर ऑफ पोस्ट 3035 पोस्ट यहाँ पर निकल कर आता है। क्वालिफिकेशन की बात कर ले तो चलिए क्वालिफिकेशन बता देते हैं।
लेकिन देखिए यहाँ पर मैं बता देता हूँ, यहाँ पर जो सीटें बनाई गई है डिस्ट्रिक्ट वाइज यहाँ पर बांट दी गई है। तो आप इसे पूरा डिटेल बाय डिटेल वीडियो को पॉज करके देख सकते हैं। मैं आपको वन बाय वन दिखा दे रहा हूँ, आप वीडियो को पॉज करके देख लीजिए। और उसके बाद क्वालिफिकेशन यहाँ पर जो मांगा गया है एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपको यहाँ पर देख सकते हैं। Candidate who have pass their intermediate examination level along with D E O A C C A level certificate. तो यहाँ पर आपको इंटरमीडिएट के साथ आपको ये सर्टिफिकेट मांगा गया है। उसके अलावा यहाँ पर आप देख सकते हैं स्कॉट गाइड सर्टिफिकेट, यहाँ पर N C C B certificate, home guard authority, ये सब सर्टिफिकेट। उसके अलावा आपको यहाँ पर एक्स आर्मी मैन, अर्ध सैनिक अगर आप है तो यहाँ पर इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। उसके अलावा अगर एम्प्लॉय एलिजिबल है तो आप फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो इस प्रकार से इसका एडवर्टाइजमेंट पूरा निकल कर आता है। और डॉक्यूमेंट यहाँ पर देख सकते हैं क्या क्या लगने वाला है। Application photo, intermediate marksheet, birth का certificate, N C C B certificate, I T, computer, army man, ये सब सारा सर्टिफिकेट आपको यहाँ पर मांगा जा रहा है। और देखिए मोड ऑफ सिलेक्शन की बात कर ले तो यहाँ पर जो सिलेक्शन होने वाला है मेरिट लिस्ट के हिसाब से सिलेक्शन होगा। तो मेरिट लिस्ट बनेगा, कोई एग्ज़ाम वगैरह नहीं है, डायरेक्ट बहाली है इसमें। और अप्लाई करने के लिए इसके ऑफिशियल वेबसाइट में जाकर ऑनलाइन अप्लाई करना होगा। अगर आप इसका डिस्क्रिप्शन में पूरा जाकर लिंक देखना चाहते हैं, अगर आप इसका पूरा एडवर्टाइजमेंट पढ़ना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में चले जाइए, वहाँ पे इसका लिंक दे दूंगा, उस पर क्लिक करके पूरा डिटेल में देख सकते हैं। तो यही अपडेट निकाला गया है उत्तर प्रदेश की तरफ से। अगर आप फॉर्म को भरना चाहते हैं तो फॉर्म को भर सकते हैं। तो चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही जानकारी दूंगा। अगर आपको वीडियो पसंद आएगा तो लाइक और शेयर कीजिएगा। अगर कुछ मन में डाउट है तो कमेंट कर सकते हैं, मैं आपका रिप्लाई करने का ज़रूर कोशिश करूँगा। तो आज के लिए इजाज़त चाहूँगा, कल फिर मिलूँगा एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए ध्यान रखिएगा अपना। Take care, bye.